नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel ex serviceman success Mantra. Previous जितने भी वीडियोस हैं उस पर बहुत अच्छे रिस्पांस मिला है आपको, और मैंने जैसा कि वादा किया था कि मैं एजुकेशन के रिगार्डिंग भी बहुत सारे video लेके आऊँगा, तो आज की video उसी से संबंधित है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, चैनल को लाइक ज़रूर करें और प्रीवियस जितने भी वीडियोस हैं उनको देखना चाहते हैं उनके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। तो आइए बात करते हैं कि आज का जो टॉपिक है वो क्या है। बेसिकली आप जब भी किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करते हैं तो वहाँ पर आज के जो एग्जामिनेशन की व्यवस्था ऐसी हो गई कि आपके लिए एक एक सेकंड इंपॉर्टेंट रखता है। तो आज का जो टॉपिक है वो है easy way to multiply two and three digit number. आपस में दो डिजिट के नंबरों को, यानी कि सौ दस से लेकर निन्यानवे तक के नंबरों का और सौ से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक का नंबर का अगर आपस में मल्टीप्लाई करते हैं या फिर उनके स्क्वायर निकालने की नौबत आती है तो हम कैसे आसानी से ट्रिक के माध्यम से within three to five second, यानी टू डिजिट का नंबर का मल्टीप्लाई करने में दो से तीन सेकंड और थ्री डिजिट के नंबर का चाहे वो नाइन नाइन्टी नाइन हो उसका नाइन नाइन्टी एट से भी मल्टीप्लाई करना है तो चार से पाँच सेकंड ही लगेगा। तो आज की जो ये video है उसी के ऊपर है, ध्यान से इस पूरे video को देखें, समझें और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। जो क्यों प्रैक्टिस करेंगे तभी ये आपके लिए काम करेगा, अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये आपके लिए काम नहीं करेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का video.
तो आइए दोस्तों आज का video स्टार्ट करते हैं। और आज हमारा जो दो टॉपिक में से जो पहला टॉपिक है, मतलब MULTIPLICATION के ही दोनों टॉपिक हैं, तो MULTIPLICATION IN SECONDS, इसमें जो पहला टॉपिक है, जो दो टॉपिक हम कवर करेंगे उसमें से जो पहला टॉपिक रहेगा कि टू डिजिट यानी कि टेन टू नाइन्टी नाइन जितने भी नंबर हैं उनका अगर आपस में MULTIPLICATION करना हो एक दूसरे से, चाहे वो एक दूसरे एक नंबर का ही उसी नंबर से करना है और किसी भी नंबर से करना है, उसको कैसे करेंगे जल्दी से जल्दी सेकंड्स में। और दूसरा जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो करेंगे हंड्रेड से लेके ट्रिपल नाइन यानी कि नौ सौ निन्यानवे तक के नंबरों को कैसे हम मल्टीप्लाई करें within seconds, two digit three digit. और दोनों में एक चीज़ और रहेगा कि इनका स्क्वायर यानी कि वर्ग जो है उनका भी देखेंगे कि दो डिजिट का वर्ग वो स्क्वायर कैसे जल्दी निकालें और थ्री डिजिट नंबर का भी स्क्वायर कैसे जल्दी निकालें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिए और प्रैक्टिस करिए। उसके पहले एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आपको एटलीस्ट टेबल दस तक का तो याद रहना ही चाहिए, बीस तक तीस तक हो तो बहुत बढ़िया है। तो स्टार्ट करते हैं आज का। तो कोई भी दो डिजिट का नंबर है वो इस फॉर्मेट में आपको मिलता है, A B into C D, अगर आपको मल्टीप्लाई करना हो तो। अब ये बी यूनिट डिजिट है और ए जो है वो टेंथ डिजिट है।
सेम दूसरे नंबर का ये यूनिट डिजिट है और ये टेंथ डिजिट है। तो इसको हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे जल्दी, जो हम लोग पहले बचपन से करते आए रहे हैं उसमें और इसमें क्या डिफरेंस रहेगा, उसी को हम बेसिकली देखेंगे कि नया क्या है, नया कैसे करेंगे। तो इसके लिए मैं थियरी भी बताऊंगा इसको कैसे करना और प्रैक्टिकल के लिए कि यहाँ पर एक नंबर ऐसे ले लेता हूँ रैंडमली 23 इंटू फोर्टी थ्री। तो इसको साथ साथ करते चलेंगे और फिर हम लोग पाँच छः एग्जाम्पल देखेंगे, सो अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले ये तीन स्टेप में होगा, वो सारा स्टेप दिमाग में ही होगा, तो समझाने के लिए मैं डिटेल्स बता रहा हूँ। सबसे पहला जो स्टेप क्या करेंगे, आपको इनको यूनिट वाला जो नंबर है, यानी कि फर्स्ट स्टेप आपका रहेगा बी इंटू डी, यानी कि यूनिट वाले दोनों नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करना। तो अगर इस स्टेप को यहाँ लेके जाए तो क्या रहेगा, थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन, ये आएगा। सेकंड स्टेप क्या होगा, यानी कि स्टेप नंबर टू जो आपका होगा वो, अब ये स्टेप खत्म हो गया। या यहाँ पे ध्यान देने वाला, अगर नाइन ना आकर ट्वेल्व आता तो टू लिखते हो और वन कैरी लेते, ये भी ध्यान देने वाली बात है कि कैरी जैसे हम करते हैं वैसे ही करेंगे। इसको इससे और इसको इससे, यानी कि क्रॉस MULTIPLICATION करना है दोनों को। तो क्रॉस MULTIPLICATION यानी कि A into D plus B into C, यानी कि दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करके और आपस में ऐड कर देना है। तो यहाँ करके देखते हैं लाइव एग्जाम्पल में, थ्री इंटू टू सिक्स और फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी कि सिक्स और ट्वेल्व कितना हो गया एटीन। तो एटीन के क्या लिख देंगे एट, और कैरी फॉरवर्ड हमारे पास है वन। थर्ड स्टेप जो आएगा वो आएगा, यानी कि दोनों जो टेंथ डिजिट वाले नंबर है उनको आपस में मल्टीप्लाई करना, यानी कि ए इंटू सी, और यहाँ भी आपको कैरी मिलेगा, वो कैरी आगे बढ़ जाए, यानी कि अगर यहाँ कोई कैरी मिलेगा तो यहाँ पर कैरी चला जाएगा, इसके साथ जुड़ जाएगा, और यहाँ जो जुड़ने के बाद लास्ट में जो कैरी बचेगा वो यहाँ पर चला जाएगा, और ये तो फाइनल आपका रिजल्ट आना ही है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने किया था, तो यहाँ वन जो था वो कैरी था, अगर आपको याद हो तो फोर टू जा एट और वन वन कैरी नाइन, तो ये आपका आंसर आ गया। अब इसको समझाने में इतना टाइम लगा, बट इसको रियल में करके देखेंगे देखेंगे कितना जल्दी होता है। तो ये आपको ध्यान इतना ज़्यादा देने की जरूरत नहीं है, इसको समझने के लिए बोला हूँ। करना क्या है बेसिकली, ये एक बार पहले मल्टीप्लाई होगा तो थ्री थ्री या नाइन, ये इससे मल्टीप्लाई, ये इससे मल्टीप्लाई, दोनों को जोड़ देना है, तो थ्री टू जा सिक्स और फोर थ्री या ट्वेल्व और सिक्स और ट्वेल्व एटीन का एट, वन कैरी, और फोर टी जा फोर टू जा एट और वन नाइन। अब इसी को हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स के रूप में समझेंगे, तो ये सिर्फ समझाने के लिए, बेसिक आइडिया के लिए कि थ्योरी काम कैसे करता है। अब इसको हम चार पांच एग्जाम्पल लेके देख लेंगे और हमारा काम आसानी से हो जाएगा। तो चलिए एक पहला एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज 85 को हमको मल्टीप्लाई करना है 37 से, ठीक है। अब 85 को 37 से आप जैसे पहले मल्टीप्लाई करते थे वो तो आपको पता ही है, दो जगह लेके फिर ऐड करना है, यहाँ डायरेक्ट करेंगे तो सेवन फाइव जा thirty five carry three, seven eight जा फिफ्टी सिक्स और थ्री लिया तो फिफ्टी नाइन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन तो seventy four carry seven, eight three जा ट्वेंटी फोर और सेवन थर्टी वन। तो ये आपको समझाते हुए चल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा तीन चार सेकंड में एक्स्ट्रा ले रहा हूँ। अदरवाइज इसी को आप बहुत तेज़ी से कर सकते हैं कि सेवन फाइव या थर्टी फाइव, थ्री सेवन या फिफ्टी सिक्स और थ्री फिफ्टी नाइन और ये थ्री या सेवेंटी फोर, मतलब मत दिमाग में ही करना है, ट्वेंटी फोर और सेवन थर्टी वन। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, उम्मीद है ये क्लियर होगा इसलिए मिटा रहा हूँ। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए आपको एक रैंडम नंबर लेते हैं ट्वेंटी नाइन और एक नंबर लेते हैं फोर्टी थ्री। अब इसको आपको करना है तो कैसे करेंगे, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, टू कैरी, थ्री टू जा सिक्स और टू एट और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और eight forty four, four carry, four two जा एट और फोर ट्वेल्व। तो ये आपका आ गया। आप देख सकते हैं आपकी, आपको अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको मात्र दो से तीन सेकंड लगना है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लेते हैं सेवेंटी फोर ले लेते हैं और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं सिक्सटी फाइव से। चलिए तो कितना हो गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी, कैरी टू, सेवन फाइव या थर्टी फाइव और टू थर्टी सेवन और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर और thirty seven sixty one, carry six, seven six जा फोर्टी टू और सिक्स फोर्टी एट। तो ये बहुत ही आसानी से ये ट्रिक आपको काम करती है और बिना ज़्यादा दिक्कत के आप एक लाइन में within two to three second आप कर पाएंगे। ये ट्रिक और आसान हो जाती है, मैंने जैसे ही बात किया था स्क्वायर की बात करें, क्यों स्क्वायर भी आसान हो जाती है, क्योंकि अगर मान लीजिए आपको 82 का स्क्वायर निकालना, आपको याद नहीं, इतना कौन याद रखता है, हार्डली आदमी 20 या 30 तक का स्क्वायर याद रखना है। तो इसका मतलब हुआ 82 इंटू एटी टू। इसमें क्या आसान स्टेप तो वही है मल्टीप्लाई करना, बट क्या होता है कि दो नंबर जो बीच वाला MULTIPLICATION होता है वो आपस में ही डबल हो जाते हैं, यानी एट टू या सिक्सटीन होगा तो ये भी सिक्सटीन होगा, तो सिक्सटीन टू या थर्टी टू करना है। तो देखते हैं इसको बना के कैसे होता है ये। देखिए टू टू या फोर, एट टू या सिक्सटीन, सिक्सटीन टू या थर्टी टू, कैरी थ्री, एट एट या सिक्सटी फोर और थ्री सिक्सटी सेवन, तो सिक्स सेवन टू फोर हमारा ये आंसर आ गया। ये विद इन टू से थ्री सेकेंड आ जाता है। स्क्वायर के रेट में आपको आधा सेकंड कम ही लगता है नॉर्मल MULTIPLICATION से। थोड़ा और बड़ा लेके देख लेते हैं, मान लीजिए 99 का 99 से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि हमको निकालना क्या है 99 का स्क्वायर। तो क्या हो गया, नाइन नाइन जा एट्टी वन, आपके पास कैरी है एट। अब देखिए नाइन नाइन जा एट्टी वन और ये भी एट्टी वन, तो एट्टी वन टू जा one sixty two, eight carry था तो वन सेवेंटी, जीरो कैरी आपके हाथ में सेवनटीन। अब नाइन नाइन जा एट्टी वन और सेवनटीन कितना हो गया नाइन्टी एट। तो इस तरह से आप बड़े से बड़े नंबर का भी स्क्वायर बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। एक और ले लेते हैं एग्जाम्पल, मान लीजिए तीन हमने ऐसे एग्जाम्पल लिया था, मान लीजिए सिक्सटी सेवन का स्क्वायर आ गया, तो क्या करना है, sixty seven into seven sixty seven, seven seven या फोर्टी नाइन, कैरी आपके हाथ में आ गया फोर। अब सेवन सिक्स या फोर्टी टू, फोर्टी टू और इंटू फोर्टी टू कितना हो गया एट्टी फोर, एट्टी फोर और फोर आपके पास कैरी था एट्टी एट, अब आपके पास हाथ में रह गया आठ, एट, तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स और एट फोर्टी फोर। तो ये मैं आपको समझाने के लिए इतना डिले में आराम से बता रहा हूँ, आप इसको करके देखिए, प्रैक्टिस करिए, आपके लिए बहुत आसान होगा। यहाँ पे ऐसे भी नंबर आपको मिल सकते हैं, सपोज किसी का नंबर में लास्ट में जैसे थ्री सिक्सटी फोर इंटू फोर्टी मान लीजिए कोई भी ले लीजिए फोर्टी सेवन, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिए थ्री में टू का करना है तो आपको यही वाला करना है, चूंकि यहाँ पर जीरो है, ये ध्यान देना है। तो जब जीरो है तो जीरो तक हो ही गया, और फिर जैसे हम करते हैं दो डिजिट का नंबर का वैसे ही कर देंगे। ऐसे सपोज सेवन सिक्स या फोर्टी टू तो टू आ गया, फोर आपके हाथ में है, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और फोर ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फोर कितना हो गया फोर्टी नाइन, फोर आ गया, ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन। तो आप ऐसे भी इन डिजिट्स का आराम से MULTIPLICATION कर सकते हैं, कोई भी दो नंबर हो आपके पास टेन से लेके नाइन्टी नाइन उन दोनों के बीच का, और आपको स्क्वायर निकालना हो तो भी आप आराम से निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है ये टू डिजिट का MULTIPLICATION रूल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं थ्री डिजिट की तरफ। तो स्टार्ट करते हैं थ्री डिजिट नंबर, यानी कि हंड्रेड से लेके नाइन्टी नाइन तक के नंबर अगर आपके पास दिए हुए हैं और उनको अगर आपस में मल्टीप्लाई करना हो या उनका स्क्वायर निकालना हो, तो सबसे पहले थियरी, थियरी पे कर चलते हैं। जैसे कोई भी थ्री डिजिट का नंबर होगा तो किस फॉर्मेट होगा, A B C D E F, यही होगा। यानी मल्टीप्लाई अगर ऐसे दिया हो तो हम इसको कैसे करेंगे, तो ये थ्री लिख रहा हूँ, इसको ज़्यादा तुल नहीं देना है, ज़्यादा आप इसको समझना है। तो इसी को इसलिए प्रैक्टिकल के लिए मान लीजिए वन टू थ्री और थ्री टू वन, ये छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूँ, बाद में फिर बड़े बड़े एग्जाम्पल को लेंगे। तो हमने जो दो डिजिट वाला तीन स्टेप सीखा, उसी तीन को तो यहाँ फॉलो करना ही है। आपके पास दो स्टेप और बढ़ जाएंगे बीच में। कैसे बढ़ेंगे, तो इसमें दो वाले दो बार आएंगे तो एक स्टेप एक्स्ट्रा होगा और एक तीन का स्टेप होता है। समझा देता हूँ आपको। सबसे पहला स्टेप, फर्स्ट स्टेप जो वहाँ किया था हमने, यानी कि सी इंटू एफ, यानी कि यूनिट का यूनिट से। सपोज यहाँ पे थ्री इंटू वन तो क्या हो गया थ्री, ये स्टेप खत्म हो गया। तो सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में क्या होगा, जो दो वाला आप कर रहे थे क्रॉस MULTIPLICATION कर दीजिए, यानी कि B into F plus C into E. अब दोनों कैसे भी करिए रिजल्ट तो सेम आना है। जैसे यहाँ करके देख लेते हैं, वन इंटू टू और थ्री इंटू टू, यानी थ्री टू या सिक्स और टू एट।
ये आ गया। तो ये हो गया सेकंड स्टेप, ये खत्म। थर्ड स्टेप, थर्ड स्टेप में आ जाइए आप कि थर्ड स्टेप क्या करना है। थर्ड स्टेप में क्या है, दोनों एक्सट्रीम जो कॉर्नर है उनको आपस में क्रॉस MULTIPLICATION कर दीजिए और बीच वाले को बीच वाले के साथ कर दीजिए। फॉर एग्जांपल अगर इसको डिटेल्स में देखें तो ए इंटू एफ हो जाएगा प्लस बी इंटू ई हो जाएगा प्लस सी इंटू डी हो जाएगा। तो लाइव इसमें करके देख लेते हैं, इसका इससे तो वन, टू टू जा फोर, फोर और वन फाइव और थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि फाइव और नाइन फोर्टीन का फोर। ये ध्यान देना है कि कैरी हमारे पास वन रह गया यहाँ पे, तो कैरी जो भी है वो फॉरवर्ड होगा। ये हो गया थर्ड स्टेप। फोर्थ स्टेप आपके पास क्या रहेगा, सेम जो दो डिजिट, दो डिजिट वाला जो हमने किया था, अब चूंकि इधर वाला दो खत्म होगा, यहाँ वाला इसका इससे कर दीजिए, इसका इससे, यानी कि आप करेंगे A into E plus B into D. तो यहाँ भी करके देख लेते हैं सेम, टू वन जा टू, थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स और टू एट और एक था अपने पास नाइन। और लास्ट जो स्टेप आपका आएगा यानी कि फिफ्थ स्टेप आएगा, सेम जो वाल पहले वाला था, जो नंबर लास्ट में रहेंगे ए इंटू डी, यानी कि इस नंबर का इसके साथ, तो थ्री आएगा। ये आपका रिजल्ट आ गया। तो ये कहाँ से आया वो देख लेते हैं एक बार फिर से। थ्री वन या थ्री, फिर दोनों का आपस में टू और सिक्स, थ्री टू या सिक्स, टू वन या टू, यानी कि टू और सिक्स एट, फिर तीन वाला number one into one one, two into two four, तो फोर और वन फाइव और थ्री थ्री या नाइन, तो नाइन और फाइव फोर्टीन का फोर, कैरी वन, ठीक। उसके बाद दो वाला स्टेप, तो थ्री टू या सिक्स और वन था कैरी, तो सेवन और टू वन या टू, तो नाइन और थ्री वन या थ्री। अब इसी को एग्जाम्पल के रूप में अच्छे से देखेंगे तब हम आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि थ्री डिजिट का नंबर का MULTIPLICATION कैसे करते हैं। तो चलिए एक रैंडम ले लेते हैं, मान लेते हैं हम लेते हैं थ्री सिक्सटी फाइव और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं two four three, two forty three. अब देखते हैं एक लाइन में, तो थोड़ा हम डिटेल्स में जा रहा हूँ क्योंकि समझाना भी है, आप इसको आसान से कैसे। फाइव थ्री जा फिफ्टीन का फाइव कैरी वन, सिक्स थ्री जा एटीन और वन नाइनटीन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो नाइनटीन और twenty thirty nine carry three, three three जा नाइन और थ्री ट्वेल्व हो गया, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व थर्टी सिक्स और फाइव टू जा टेन, तो फोर्टी सिक्स का सिक्स कैरी फोर, अब दो वाला आ गया इसमें, थ्री फोर जा ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन और सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो सिक्सटीन और ट्वेल्व ट्वेंटी एट और थ्री टू जा सिक्स और प्लस टू, यानी कि तो ये आपका रिजल्ट आएगा। अब देखिए एक लाइन में कितना आसानी से जल्दी से आया, जबकि मैं आपको एक एक करके समझा रहा हूँ, यानी कि मैं अगर कैरी दिमाग में रखूँ और टेबल दिमाग में पढ़ूँ तो ये हार्डली चार से पाँच सेकंड में हो जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं क्या किया हमने, यहाँ से यहाँ मल्टीप्लाई किया फर्स्ट स्टेप, सेकंड इसका इससे, इसका इससे, थर्ड इसका इससे, इसका इससे, इसका इसके, फोर्थ इसका इससे, इसका इसके, और फिफ्थ इसका। अब सेम स्टेप पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं, देखते हैं, और फिर स्क्वायर के भी एग्जांपल ले लेंगे। मान लीजिए हमको करना है टू थर्टी सेवन और into four two three, four twenty three. अब इसको करना है सेम कैसे करेंगे, देखिए सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, टू आपके पास, थ्री थ्री या नाइन और टू एलेवन और सेवन टू या फोर्टीन, तो एलेवन और फोर्टीन ट्वेंटी फाइव, कैरी आपके पास टू रह गया, थ्री टू या सिक्स और टू एट, थ्री टू या सिक्स, एट सिक्स फोर्टीन और सेवन फोर या ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट और फोर्टीन फोर्टी टू, कैरी आपके पास बचा चार, टू टू या फोर और फोर एट और फोर थ्री या ट्वेल्व, तो एट और ट्वेल्व ट्वेंटी, कैरी बचा टू। अब थ्री फोर जा सॉरी फोर टू जा एट और टू बचा था आपके पास तो टेन। तो ये आपके पास इस स्टेप में पांच स्टेप में आपके पास सीधे आंसर आ गया। इसको आप चेक कर सकते हैं। एक और एग्जांपल लेते हैं, बहुत आसान है दोस्तों, मैं थोड़ा डिटेल में जा रहा हूँ इसलिए थोड़ा लग रहा है क्योंकि सम, समझना भी है समझाना भी है। तो वन थ्री सिक्स मान लीजिए आपके पास ये नंबर दिया है और आपको करना है मान लेते हैं टू डबल फाइव, तो कैसे करेंगे, सेम स्टेप, सिक्स फाइव या थर्टी, थ्री रह गया आपके पास, थ्री फाइव या फिफ्टीन और थ्री एटीन और सिक्स फाइव या थर्टी, तो एटीन और थर्टी कितना हो गया फोर्टी एट, आपके पास रह गया फोर, फाइव वन या वन, फाइव वन या फाइव तो फोर नाइन, फाइव थ्री या फिफ्टीन तो नाइन और फिफ्टीन ट्वेंटी फोर और सिक्स टू या ट्वेल्व तो थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स आपके पास रह गया थ्री, अब दो वाला आ गया, फाइव वन या फाइव और थ्री एट और थ्री टू या सिक्स तो एट और सिक्स फोर्टीन, अब आपके पास रह गया एक। अब आप करेंगे टू वन या टू वन वन तो three four six eight zero. तो ऐसे आप किसी भी तीन डिजिट के नंबर का आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब ये आसान कहाँ हो जाएगा आपके पास, आसान हो जाएगा किसी चीज़ का स्क्वायर दिया हो। फॉर एग्जांपल दो तीन एग्जांपल ले लेते हैं स्क्वायर वाला। मान लेते हैं आपको दिया हो वन फोर्टी थ्री का स्क्वायर निकालना है, तो कैसे करेंगे, one forty three, one forty three square का मतलब तो यही होता है। अब सेम नंबर है तो हमको कुछ MULTIPLICATION डबल कर देने होंगे बस। जैसे मान लीजिए थ्री थ्री या नाइन, यहाँ तक तो ठीक है। अब फोर थ्री या ट्वेल्व, फोर थ्री या ट्वेल्व, तो यानी कि फोर थ्री या ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर, दिमाग में ही करना, मैं डिटेल्स समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का फोर आ गया। अब आपके पास टू बच गया, अब टू बच गया, देखिए थ्री वन या थ्री, थ्री वन या थ्री, तो ये डबल हो गया तो सिक्स हो गया। और फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और सिक्स ट्वेंटी टू, और आपके पास टू बचा हुआ था तो यहाँ भी आ गया ट्वेंटी फोर का फोर, आपके पास रह गया टू। अब देखिए फोर वन जा फोर तो डबल हो गया, फोर टू या एट और टू था आपके पास तो टेन।
आपके पास बच गया एक, वन वन जा वन और वन टू, तो two zero four four nine इसका आंसर आ गया। तो हमारे लिए कुछ कैलकुलेशंस स्क्वायर में आसान हो जाते हैं। तो एक दो कैलकुलेशन और देख लेते हैं और फिर इसको आप प्रैक्टिस अपने ओन करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा फायदा रहेगा। मान लीजिए टू वन टू का स्क्वायर निकालना है, यहाँ पे हम कर देते हैं टू वन टू, यानी कि इसको दो बार हो गया। तो अब देख लीजिए टू टू जा फोर, टू वन जा टू और टू फोर, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर एट और one nine, two two four, two two जा फोर, तो four four nine double four. बहुत ही आसान, जबकि मैंने थोड़ा डिटेल्स में ही बताया। अब सबसे बड़ा नंबर ले लेते हैं थ्री डिजिट का या बीच का लेते हैं, वो तो कैलकुलेशन तो लगभग वही रहती है। जैसे मान लीजिए फोर सिक्सटी फोर कोई एक फोर सिक्स, तो अब क्या होगा अगर इस कैलकुलेशन पे जाएंगे, यानी कि इसका स्क्वायर सपोज आ गया फोर सिक्स फोर, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, वन आपके पास बचा। अब देखिए सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, डबल करना है तो यानी कि फोर्टी एट, वन था आपके पास तो फोर्टी नाइन, फोर कैरी भी रह गया। अब फोर कैरी रह गया तो अब आपके पास क्या रह गया, देखिए फोर फोर जा सिक्सटीन सेम आएगा, यानी कि सिक्सटीन टू जा थर्टी टू हो गया, फोर कैरी था तो थर्टी सिक्स और सिक्स सिक्स है थर्टी सिक्स तो सेवेंटी टू, आपके पास सेवन रह गया है, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर फोर्टी एट और सेवन फिफ्टी फाइव, अब रह गया फाइव, फोर फोर या सिक्सटीन और फाइव ट्वेंटी वन। तो इस तरह से आप किसी भी थ्री डिजिट के नंबर का स्क्वायर बहुत ही आसानी से और काफ़ी तेज़ी से निकाल सकते हैं। और अगर कंपटीशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो आज के डेट में हो रहे हैं, वहाँ अगर आप हर कैलकुलेशन पे एक दो सेकंड एक दो सेकंड बचा लेते हैं तो फाइनल में आपको यही दूसरे स्टूडेंट से आगे लेके जाएगा। उम्मीद है ये दोनों एग्जाम्पल आपको समझ में आए होंगे, लेकिन समझने से ज़्यादा इनकी प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो आपके पास जितने भी कैलकुलेशन आते हैं आप MULTIPLICATION के या स्क्वायर निकालने के, उसको इसी फॉर्मेट में आप प्रैक्टिस करें तो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा।
तो उम्मीद है आपको आज की video काफ़ी पसंद आई होगी। और अब अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आप घर पे कोई भी दो डिजिट का नंबर आपस में मल्टीप्लाई करना हो, चाहे कोई भी तीन डिजिट का नंबर मल्टीप्लाई करना हो, उसको बहुत ही आसानी से और बहुत तेज़ी से कर पाएंगे और एग्जाम में अपने टाइम को बचा पाएंगे। तो इस video को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आगे आपको ऐसी ऐसी वीडियोस और अपडेट मिलते रहें टाइम पे टाइम पे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।